नमस्कार उत्राखन प्राइम आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ गुंजन दीख्षित चमूली में बद्रीनाथ नाशनल हाइवे पर पहाडी दरखने का खतरना वीडियो सामने आया है पहाडी का एक बहुत बड़ा हिस्सा चूटकर नीचे गिरता है जिस किसी ने भी ये मन्जर देखा उसके रूंगते खड़े हो गए गनीमत रही कि कोई रहगीर इसकी चपेट में नहीं आया देखिए वो तस्वीर भी हम आपको देखा रहे हैं किस तरीके से हाइवे पर फूटकर ये चट्टान गिरती है कनीमत ये रहती है किस दौरान कोई वाहन यहां से नहीं गुजर रहा था कोई रहगीर यहां से नहीं गुजर रहा था वरना जान भी जा सकती थी परहाल ये डरा देने वाला वीडियो आपकी टेलिवीजिन स्क्रीन पर किस तरीके से पहाडी का एक बहुत बड़ा हिस्सा तूट कर नीचे गिर जाता है आई बेपर गिर कर ये चट्टान तूटी है अगेबरते अच्ण पुषकर सिंग धामी में ने चमपावत में चुनावी अभьяन को धार देनी शुरू करती है इसी कड़ी में स्यम पुषकर सिंग धामी ने रोड शो किया मुखी मंतरी धामी चमपावत सीर से उप्चुनाव लड़ने पहा रहे है चमपावत में ये सीम धामी का शक्ति प्रदर्शन है सीम धामी चमपावत विधान सभा सीट से विधान सभा का उपचुनाव लड़ने जा रहे हैं इसलिए पार्टी कारे करता भी उत्साहित है मुक्यमंत्री ने बनबसा से टनकपुर तक रोड़ शुकिया इस दोरान पार्टी कारे करताओं ने जगए जगए सीम का स्वागत किया मुक्यमंत्री ने कहा कि पूर विधायक कैलाश गहतोडी ने विधान सभाक शित्र में विकास के जो काम किये हैं वो उन्हें आगे बढ़ाएंगे कैलाश गहतोडी ने सीम धामी के लिए अपनी सीट खाली किये हैं सीम धामी को छे महीने के भीतर विधान सभा का सदस्य बनना है इसलिए मुक्यमंत्री इस बार चमपावत की सियासी रण में उतरने जा रहे हैं सीम के चमपावत से चुनाव लड़ने पर आजबा कारे करता भी उत्साइथ हैं उन्हें लगता है कि धामी का इस शेत्र से प्रतित्तो करने पर शेत्र में विकास की गंगा बहेगी एवी पी गंगा के लिए चमपावत से अनुश शर्मा की रिपोर्ट आगे बढ़ते हैं तीन मई से चारधाम यास्रा की शुरुआत होने जा रही है कोरुणा के खौफ के बीच चारधाम यास्रा शुरू हो रही है मगर यास्रा के दौरान कोविड की सोपी को लेकर सरकार के मंत्री ही कन्फ्यूज है चारधाम के तयारियों के बीच कोरुणा का खौफ पैर पसा रहा मगर चार धाम यातरा में तीठ यात्रियों के लिए गया नियम कायदे होंगे इस पर धामी सरकार के मंत्रियों के अलग-अलग बयान सामने आ रहे है स्वाहसर मंत्री धन चिंह रावत कुछ कह रहा है तो कृष्य मंतरी गड़ेश जोशी और परेटन मंतरी सत्पाल महराज के बयान अलग सबसे पहले कृष्य मंतरी गड़ेश जोशी का बयान सुनी कि आखिरकार उन्होंने चार धाम में कोविड की गाइडलाइन को लेकर क्या बयान दिया सरकार उसके लिए पूरी तरह तयार है माने मुखंदी जी उसकी खुद मुर्टिंग कर रहे हैं और इस पकार से करोने के मामले बढ़ रहे हैं हमने उसके लिए RDPCR टेस्ट को निवार कर दिया क्योंकि किसे की जान की कीमत से जादे कुछ नहीं हो सकता और बाकी हमारी यात्र रिपोर्ट ज़रूरी होगा मगर मंत्री धन सिंग्रावत का कहना है कि इसके लिए यात्रियों को सिर्फ प्रेरिद किया जाएगा हम इन यह भी है कि हमारे तापिश टेस्टिंग जितनी हो रिए उसको दोगना किया जाएगा और जो जो लोग बहर से आ रहे हैं उनको भी मैक्सिमम लोगों को टेस्टिंग के लिए जो है हमको परिरिद्भी करने हैं और उनकी टेस्टिंग के उधर मंत्री सत्पाल रावत का अलग ही बयान सत्पाल महराज कह रहा है कि चार धाम यात्रा में आने वाले यात्रियों के लिए मास्क सेनेटाइजर और दो गस की दूरी ही अनिवारे होगी तीन मैं से चार धाम यात्रा की शुरुआत होने जा रही है अभी तक माना जा रहा था कि कोविट संक्रमन कम है इसलिए चार धाम यात्रा सुचार रूप से चलेगी और कोई बंदिशे नहीं होंगी मगर जिस तरह से देशपर में कोविट के मामले बढ़ रहे हैं उसके बाद उत्राखन सरकार की चिंता भी बढ़ गई यात्रा शुरू होने में अब कम समय बचा है ऐसे में सरकार के सामने चुनोती इस बात की है कि तीर्थ यात्रियों को यात्रा पर आने के लिए खुली छूट दी जाए या फिर नहीं अबीपी गंगा के लिए देहरादून से पंकज राला के साथ मसूरी से सुनीर सुनकर की रिपोर्ट आगे बढ़ते हैं चारधाम यात्रा पर आने वाले शुरधालों की कोरोना जाच को लेकर सरकार के तीन मंत्रियों के अलग-अलग बयान सामने आ रहे हैं इस पर कॉंग्रेस ने सरकार पर तंज कसा है कॉंग्रेस का कहना है कि पिछले सीजन में भी चारधाम यात्रा के दौरान भी कई तरह की अव्यावस्थाएं सामने आई थी आज आप देख रहे हैं कि सरकार में होल्ड मचीवी है तो कौन व्यक्ति कितने बयान जारी करते है जो स्वास्तमद्री का विसे है वो दूसरे विसे में बयान दे रहे है जिनका स्वास्ते मतलब नहीं है वो स्वास्त में बयान दे रहे है तो मेरा अनुरोद है कि अगर य यात्रा प्राणब होने वाली है सारे हमारी व्यापरी वर्व धार्वी संस्ता हैं परिवन वाले सारे लोग परिशान रहें उनके किस्ती भी नहीं उतारे गई हैं अगर इस बार कोई ऐसी अवेस्ता हुई जिसके करण यात्रा परवावित हुई या करोना में लोगों को रो पुशकर सिंधामी का कहना है कि सरकार की तरफ से कोरोना से बचाव के लिए पुखता इंतजाम किये गए हैं। हमारी आई है हर जगह पर हर अस्पतालों में यहाँ पर ऑक्सीजन के पहले कंसंट्रेटर नहीं होते थे ऑक्सीजन के सिलेंडर कम होते थे ऑक्सीजन प्लांट नहीं होते थे आज सभी जगह पर ऑक्सीजन के प्लांट है। बच से बत्तर ना हो इसके लिए 500 रुपई का जुर्माना लगाया गया है आप कोविट के बड़ते संक्रमन को देखते हुए या आदेश जारी किये गए हैं कि मास्क लगाना अनिवार्य है बगेर मास्क के घूमने वालों पर 500 रुपई का जुर्माना लगाया जाएगा उत चारधाम यात्रा की तैयारियों को लेकर राजपाल गुर्मीत सिंग्ने अधिकारियों के साथ बैठक की राजपाल ने राजभवन में अधिकारियों के साथ चारधाम यात्रा की तैयारी पर जर्चा की बैठक के दौरान राजपाल ने कहा कि चारधाम यात्रा उत्राखं प्रदेश भाजपा संगठन को भेज दिया जाएगा पहला विशे की उत्राखंड राज्ये में एक राज्ये सभा की सिट के लिए केंद्रे नितरत्तों ने बात चीत हुई है तो हमें जल्दी पैनल बेजना है तो हम आज भी बैठे हैं कल भी बैठे के और परसो बैठ कर सभी लोगों के साथ विचार विवर्स करके हम वो पैनल अगे बर्ते उत्राखंड में धामी सरकार ने तीन बड़े अइफ्यकारियों के खिलाफ एक्षन लिया है ये कारवाई कारबे टाइगों रिजर्व में वैण निर्मार समेत कई तरह की गडबड़ियों के मामले में हुई है उत्राखन में धामी सरकार ने वन विभाग के तीन अफसरों के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया है आई एफ एस अधिकारी जिए सुहास और किशन चंद पर गाजगिरी है जिबकि राहूल कुमार को वन मुख्याले देरदून से अटेच कर दिया गया है अब आपको सिल्सलेवार तरीके से बताते हैं क्या किरकारे नधिकारियों पर आरूप क्या और में टाइगर रिजर्व के डारेक्टर रहे राहूल कुमार पर अवैद कटान और निर्माण समेथ कई तरह की गड़बडियों का रूप आरूप है कि काला गड़ टाइगर रिजर्व वन प्रभाग की बोकरों में टाइगर सफारी के निर्माण के लिए स्विक्रित से जादा पेड़ों को कटा गया था इसके रावे श्वेदर में सडक, मूर घटी और पाकरों वन विश्राम ग्रे परिसर में भवन और जलाश्वे का निर्माण भी कराये गया था मगर इन कामों के लिए वित्ती और प्रशासनिक मख्जूरी तक नहीं मित्ली गई थी राहुल कुमार को फिलाल देरदून बन मुख्याले से अटेच कर दिया गया है उदर कॉर्बेट नेशनल पार्क की अंदर अवैद निर्माण समित कई गलबड़ियों को लेकर कैम की जिम्मेदारी समाल रहे जे एस सोहा को निलंबित किया गया है पिछले दिनों आएस से अधिक संपत्ती के मामने में चर्चा में रहने वाले किशन चंद को भी सस्पेंड कर दिया गया है एक साथ तीन बड़े अधिकारियों पर कारवाई से बीरुक क्रेसी में हरकम मचा उबा है चर्चा इस बात की हो रही है कि आने वाले दिनों में क्या धामी सरकार कोई बड़ा एक्षन तो नहीं लेने जा रही है ये भी पिगंगा के रिए देरदून से अजित सेंगराठी के रिपरूट कि वन्वेभाग के तीन बड़े अफसरों पर हुई कारवाई को लेकर वनमंत्री सुभोध उन्याल ने कहा कि प्रदेश में करप्शन की किसी भी कीमत पर करप्शन को बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा करवेभ पर्क प्रदेश तुब कुछ अनिमित था एक और इस पर इस पर देख रही है तो उसमें जो अटसर्ब देश्ट नहीं जो साक्सरकार को भिले है उसके अंतार दे लोगों की जो कमिया पाई गए उसका अधर पे नहीं लिए गए और भविस्वा भी किस तरह का कॉंग्रेस के संगठात ने चुनाव को लेकर उत्राखन में दीज त्यारियां तेज हो गई हैं से लेकर पार्टी की तरफ से त्यारियां आखरी चरण में हैं उत्राखन के लिए जीसी चंद्रोशेखर को चुनाव अधिकारी बनाया गया है नौबाई को कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेता एक बैठक भी करने जा रहे हैं जिसमें इस पर चर्चा होगी ऑफ मिल्की डिऊंडते के उच्चा लिए उसमें उत्तारब्ल से प्रचे स्यानिल विश्रा है उनको अलोबड़ा में बनाया गया कि श्री स्मामी नाथ-जैस्वाल जी बिहार से है उनको रानिकीट में रखा गया है गिर्एमांग्ान की दिल्ली से उनको चंभुखिंग्गर् जिर्च वीजै। जिली से उनको चमबोली में सिरी मानीज मोरो लिया उत्र परदेश से संबादी दें उन्हें देरादून की एक सामाजिक संस्ता क्या अध्येक्ष और मैयर के बीच हुई कहा सुनी का मामला तूल पकड़ता जा रहा है मेर के समर्थन में उत्रे पार्शदों ने धर्ना दिया पार्शद और करनुचादियों का कहना है कि सुनिया आनंद को मेर से सारुज़निक माफी मांगने चाहिए आपको बता देए कि पार की एनोसी कैंसल की एज़वाने को लेकर कल सुनी आनंद पर नगर निगम के दफ्तर वो पहुँची थी जहां उनकी मेयर के साथ कहा सुनी हुई थी देखें दो तस्वीरे आपको देखा रहे हैं मेयर के समर्थर में किस तरीके से पार्शाद उत्रे हुए हैं पहली तस्वीर में आप देखेंगे और कल जो कहा सुनी हुई थी उसकी ये दूसरी तस्वीर आगे बढ़ते हैं भगवानपूर के डांडा जलालपूर गाउं में जिला प्रशासन की सकती के कारण महा पंचायत नहीं होपा इस मामले में तकरीबन दस लोगों की गिरफतारी हुई है जीम विनेशंकर पांडे का कहना है कि किसी को भी माहौल खराब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी प्रशासन की तरफ से एक तरफ बाहरी लोगों का चुन्नी करण किया जा रहा है तो वही सरकारी जमीन से अतिक्रमण भी हटाया जा रहा है डियम विनेशंकर पांडे के आदेश पर मेला क्षेत्र से अतिक्रमण के खलाफ अभ्यान चलाया जा रहा है इसले कुछ दिनों से देखा गया था कि कुम्भ के उपरांत यहां के रोडी बेल वाला छेत्र में या हरगे पड़ी के असपास काफी अवैद धंक से लोग आ गये थे यहां और अपने ठेले और तरह तरह के तंबू कनात लगा के आँ रह रहे थे तो प्रशासन नहीं अंदरने लिया कि नगर निगम पुलिस और डिस्टिक अडिनिस्टेशन की एक जॉइन टीम इन सभी को चिन्हित करके इनको हटाने का काम शुरू कर दिया है और आथ काफी व्य जंगल जलकर खाक हो गए हैं तो वहीं वनवे भाग को इससे एक करोड़ पे चत्तर लाख रुपाई का नुकसान भी हुआ है गंप्रियाग में प्राइमरी स्कूल के चात्र खौफ के हिसाई में पढ़ाई करने को मजबूर हैं तरसल स्कूल के पास सड़क के निर्मार का काम चल रहा है जिस वज़़ से स्कूल के उपर पत्थर और मलबा गिर रहा है कर्ण प्रियाक की इस प्राइमरी स्कूल के च्छात हर पल खौफ खिसाय में पड़ाई कर रही है इस्कूल के पास ही सड़क का निर्मार कारी चल रहा है आशंका इस बात किये कि अगर कभी पहाडी से मलवा इस्कूल के उपर गिरा तो बच्चों की जान बचेगी कैसे उपर से तूथ रहा है और बड़ी बड़ी पत्थर जो है उसी तरह बाहर है अभी तो उन्होंने थोड़ा सा मलमा मिटी का मलमा लगा रखा है लेकि उपर से तूथने का बहुत जादा है और परसों एक ही इतना बड़ा पत्थर आया कि मैं खुद को तो बचाना जो भी है लेकिन मुझे ऐसा रखा छोटे बच्चों को कैसे बचाओ लंगास्तू प्राइमरी स्कूल के पास रोड के निर्मान के लिए पहाडी की कटिंग ली जा रही है पहाडी से आए दिन पत्थर बीचे करते रहते हैं जिससे बच्चे हौफ के साय में बढ़ाई करते हैं खत्रा सिर्फ इस स्कूल को ही नहीं है सड़क के दूसरे किनारे पर कई मकान हैं पहाडी से किर रहे पत्थर और मलवे की वज़ा से इन गरों में रहने वाले लोग भी घबराय हुए हैं लोगों की मांगी की प्रिशासन को इस वोड ध्यान देना चाहिए ताकि उनकी घर और स्कूल पच पाएं यह विखी गंगा के लिए करण प्रयाक से जिते इंद्र प्रवार की रिपूर्ट देखे रोड निर्मार के लिए पाहार की कटिंग की जा रही है और वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल भी मौझूद है ऐसे में उस cutting के दौरान कितनी परिशानी वहाँ पर उठानी पड़ रही होगी और आने जाने वाले लोगों को भी जाहिर सी बात है परिशानी उठानी पड़ रही होगी